मत्रा वासियों को मेरा नमशकार मैं आपके जन्पद का वरेश पुलिस एडिक्षन डॉक्टर गौरफ ग्रोवर बोल रहा हूं जैसे कि आप अफगत हैं कि आज राती बारा बजे से पूरे देश में लॉकडाउन जो है वो प्रभावी हो गया है इसी के चलते जन्पद मत्रा के सभी बॉर्डर्स चाहे वो अंतर राजी हैं अंतर जन्पदी हैं सभी को ततकाल प्रभाव से हमारे द्वारा सील कर दिया गया है कुछी वहनों को छोड़ करके बाकी सभी वहनों के आवा गवन पर प्रतिबंद लगा दिया गया है इसके साथ साथ रोज मर्रा की चीजों के लिए आपूरति के लिए जिला प्रशासन द्वारा व्यापक प्रबंद किये गये हैं एक समय तै किया गया है उस समय का आप सभी लोग अक्षरसा से पालंग करें और उसके अत्रिक्त कोई भी व्यक्ति अपने घर से किसी भी काम के लिए बाहर ना निकले इसके अत्रिक जणपन में धारा 144 वै एपिडमिक एट के कई प्राफदावनों को भी लागू किया गया है जिसके तहत पांच वै उससे ज़्यादा व्यक्ति कहीं पर इकठा नहीं हो सकते हैं आपको समस्या आती है कोई परिशानी आती है या कोई घटना घटेट हो दी है तो उत्रपरदेश पुलिस की जो अपात कालीन सेवा है डायल 112 वो लगातार चल रही है आप उस पर कॉल करके अपनी समस्या का हल करवा सकते हैं पुलिस अप्रशासन तत्काल प्रवाद से विशेश रूप से भी हमारे मीडिया के बंदू है कि आप सभी लोग आपके संकर्क में जो भी लोग आते हैं उनको फोन के माध्यम से इस बारे में सही जानकारिया उनको बताएं और यह उनको प्रोशाहिद करें कि वो जहां पर हैं जिस घर में हैं जिस भवन में इस समय वो वहीं पर रहें उनको वहां पर कोई परिशानी नहीं आएगी लेकिन करोना के खिलाफ जो ये जंग पूरा देश लड़ रहा है उसमें सभी लोग अपना जिम्मेदारी समझें इसमें सभी लोगों दोरा पूरू के दिनों में जनपत्रा के प्रशासन का बहुत सहयोग कि आगया है परन्तु अब भी ऐसे कुछ लोग हैं जो अपनी जिम्मेदारी नहीं समझ रहे हैं लापरवा बन रहे हैं और पूरे समाज के लिए खत्रा बन रहे हैं ऐसी घड़ी में ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि ना केवल हम अपने घर परिवार के लोगों को बलकि अ रंपद और शहर के विबिन स्थानों पर 24 घंटे दोदोपालियों में लगी रहेंगी वो सभी लोग अपनी जीवन का परवार ना करते हुए आपके लिए आपकी सुविदा और आपकी स्वास के लिए अपनी ड्यूटी कर रहे हैं कृपया आप उनके साथ किसी परकार का अबदर बैवार ना करें उनके साथ किसी परकार की लड़ाई ना करें कोई सबस्या है तो उनको बताएं वो आपकी तद्काल मदद करेंगे इसके अत्रिक्त ये एक ऐसी परिष्टिती है जिसको कि अगर हम अगले आने वाले दो-तिन हफ्तों में बहुत अच्छे से लॉक लोग इस बड़े संकट से इस बड़ी महमारी जो हमारे सामने आई है इससे हम लोग बात पालेंगे आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जैने